हेलो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हुए नोट्स का ही हम आठवां क्वेश्चन करेंगे जो एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं और कौन सी ये कंडीशन है, तो इसके हिसाब से चित्र बना के इसे सॉल्व करेंगे। दिया गया है, यदि कैथोड तथा एनोड के बीच विभवांतर एक किलो वोल्ट है तो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन विसर्जन नलिका का है, क्योंकि इसमें कैथोड है और एनोड है और इनके बीच का विभवांतर बहुत ही ज़्यादा है, एक किलो वोल्ट। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक विसर्जन नलिका बना लेंगे कुछ इस तरीके से, और ये बनाना काफ़ी सिंपल है, आप बना भी सकते हैं। अगर ये इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो आप ये चित्र बना के आइएगा, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि एक विसर्जन नलिका है और विसर्जन नलिका में ये हम मान लेते हैं कि ये एनोड है, ये एनोड है, ठीक है। और इस तरफ जो बना है इसे मान लेते हैं कि ये क्या है, कैथोड है। अब यहाँ पे इन दोनों का संबंध एक बैटरी से है और ये बैटरी इन दोनों के बीच में एक किलो वोल्ट का एक किलो वोल्ट जो है विभवांतर उत्पन्न करती है। तो लगभग हम कह सकते हैं कि ये एक हज़ार वोल्ट है। कितना है? एक हज़ार वोल्ट, क्योंकि किलो का मतलब होता है दस पर तीन की घात, तो ये एक हज़ार हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे बताया गया है कि इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या होगी। तो चूंकि ये एनोड है और इसे हम पॉजिटिव भी कह सकते हैं, और ये क्या है, यहाँ पे कैथोड है और इसे हम नेगेटिव कहेंगे। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से एनोड की तरफ जाएंगे, तो मान लेते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन एक कण है, तो ये इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, यानी कि ये कितनी तेज़ रफ्तार से यहाँ से जाएगा, कितनी ऊर्जा लेकर जाएगा, ये हमें दिखाना है। तो इसका सीधा सा ये जवाब होगा कि जितना ज़्यादा यहाँ पर विभव होगा उतनी ही जल्दी ये इलेक्ट्रॉन होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे इन दोनों के बीच में विभवांतर यहाँ पे दिया गया है एक हज़ार वोल्ट, इसका मतलब ये है कि एक तरफ जीरो है और दूसरे तरफ एक हज़ार वोल्ट है, तो ये बहुत ही स्पीड से जाएगा। अब मान लीजिए इसको बढ़ा के दस हज़ार वोल्ट कर देते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन एक हज़ार की तुलना में और तेज़ गति से जाएगा। विभवांतर जितना बढ़ता जाएगा इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा भी बढ़ती जाएगी। तो हम कह सकते हैं जो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा है वो किस पर डिपेंड करेगी, तो आंसर है जितना तेज विभवांतर होगा। तो हमें गतिज ऊर्जा निकालनी है इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा होती है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही होती है। तो जो दिया गया है सबसे पहले हम वो लिख लेते हैं। तो हम लिखेंगे दिया है क्या क्या दिया गया है? एनोड व कैथोड के बीच विभवांतर यानी कि V का मान हमें दिया गया है। पहले उसमें दिया गया है एक किलो वोल्ट, एक किलो वोल्ट को हम ऐसे लिख सकते हैं। अब इसे हम वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे एसआई पद्धति में, तो ये हो जाएगा एक हज़ार वोल्ट। इसलिए हम हेडिंग लगाएंगे इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा। तो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही नापी जाती है। तो हम यहाँ पे एक बटे दो एम we square वाला फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, ये वाला फॉर्मूला यदि आपको ध्यान हो, क्योंकि इसमें द्रव्यमान और वेग रहता है। इसमें कहीं द्रव्यमान और वेग का तो जिक्र ही नहीं है ना, इस तरीके से करना है तो वोल्ट के फॉर्म में है। तो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा के लिए हम लिखेंगे ई वी जूल। इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही रहती है, तो इलेक्ट्रॉन की जगह पर इलेक्ट्रॉन का आवेश रहता है एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस की घात। ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन का आवेश, V का मान एक हज़ार रख देंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा एक हज़ार। अब एक हज़ार का क्या मतलब है? एक हज़ार का मतलब ये हमने ज्यों का त्यों लिख दिया। पहले तो एक हज़ार को हम लिख सकते हैं दस पर तीन की पावर। अब उन्नीस में से ये प्लस का तीन और घट जाएगा तो माइनस की ही घात बचेगी, और वो कितने की बचेगी? माइनस सोलह की घात। तो हम इसको जूल में लिख देंगे। ठीक है, ये जूल लिखा है, जे बना है, तो ये सभी चीज़ जूल में आएगी। तो इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा होगी वो इतनी होगी। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर अपनी नोटबुक में इसे लिख लीजिएगा और अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे।